बाजार में गोमांस इतना महंगा होने के कारण वैज्ञानिकों ने एक नया जीव विकसित किया है। वे न केवल बहुत तेजी से बढ़ते हैं, बल्कि वे गोमांस की तुलना में दस गुना अधिक पौष्टिक भी होते हैं। वैज्ञानिक उनकी विनम्र उपस्थिति पर संतुष्टि से मुस्कुराए। नई प्रजाति के लॉन्च के समय सभी निवेशकों ने अपने अपेक्षित चेहरे दिखाए। उम्मीद है कि यह नया जीव उन्हें खूब पैसा दिलाएगा। सबसे पहले लॉन्च बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक उन्होंने अपने नुकीले दांत दिखाए और एक दूसरे पर हमला करना शुरू कर दिया। उनके मंच पर मौजूद दर्शक डरे हुए थे। बाद में निवेशकों ने फैसला किया कि जीव बहुत खतरनाक थे और उन्होंने कारोबार छोड़ दिया। लेकिन अन्ना इस प्रोजेक्ट को छोड़ना नहीं चाहते थे। उसने सोचा कि नई प्रजाति को लड़ना पसंद है क्योंकि उनमें बहुत सारे जानवरों के जीन हैं, इसलिए उसने मानव जीन को भ्रूण में इंजेक्ट किया और उनका पुनरुद्धार किया। माइक को पता चल जाता है और वह अन्ना को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन अब तक भ्रूण जीवन के लक्षण दिखा रहे थे। भ्रूण इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं कि पेट्री डिश उन्हें दस दिनों से कम समय में नहीं रख सकती। नई प्रजाति की रक्षा के लिए अन्ना ने इसे स्वयं वितरित करने का निर्णय लिया, लेकिन जैसे ही उसने अपना हाथ भ्रूण में डाला, अचानक उसका हाथ अंदर चला गया और कीलें उसे चुभने लगी। लेकिन माइक ने तुरंत प्रतिक्रिया व्यक्त की और डिश को तोड़ दिया। समय रहते अन्ना का हाथ सफलतापूर्वक हटा दिया गया, लेकिन अब तक उसकी बांग में कई छेद हो चुके थे। जमीन पर पूंछ वाले प्राणी को देखकर उन दोनों को लगा कि प्रयोग विफल हो गया है, इसलिए माइक इसे आइसोलेशन रूम में ले गया। अगले दिन जब नाना इसका अध्ययन करने गए तो उन्होंने पाया कि जो कुछ बचा था वह एक त्वचा थी। तभी उसके पीछे एक टिंकुन ने टक्कर मार दी। एना ने अपना सिर घुमाया और पीछे देखा। एना ने तुरंत स्विच चालू किया और संवेदनाहारी गैस छोड़ दी। छोटा प्राणी जल्द ही जमीन पर गिर पड़ा। दो वैज्ञानिकों ने एक नई प्रजाति विकसित की है। उन्होंने नमूने लिए और उनका अध्ययन किया। आश्चर्यजनक रूप से नई प्रजाति की कोशिकाएं मनुष्यों की तुलना में हजारों गुना तेजी से विभाजित होती हैं। कुछ ही दिनों में यह बड़ा हो जाता है। जल्द ही छोटे प्राणी की भुजाएं बड़ी हो गईं। इस बिंदु पर इसने उच्च स्तर की बुद्धिमत्ता दिखाई, न केवल मानव भाषण को समझा बल्कि शब्दों की वर्तनी भी सीखी। लेकिन एक दिन उनके सहकर्मी को इसके बारे में पता चल जाता है। सहकर्मी ने माइक को बताया कि नई प्रजाति इंसानों के लिए खतरा हो सकती है और अगर उनका पता चला तो उन्हें जेल जाना पड़ सकता है। माइक को जल्द ही स्थिति की गंभीरता का एहसास हुआ। अन्ना की रोकने की कोशिशों के बावजूद वह छोटे जीव को पानी में धकेल देता है और उसे डुबो देता है, लेकिन उन्हें आश्चर्य हुआ, इससे गलती से पानी के अंदर सांस लेने की उसकी क्षमता खत्म हो गई। माइक को हार माननी पड़ी, लेकिन दूसरों को उसे ढूंढने से रोकने के लिए माइक ने प्राणी को एक दूरस्थ गोदाम में स्थानांतरित कर दिया। यह पहली बार है कि यह जीव दुनिया में आया है। जब वे नहीं देख रहे थे तो वह भाग गया। जब उन्होंने उसे जंगल में पाया तो उन्होंने उसे जीवित खरगोश खाते हुए पाया। शाम को राक्षस अन्ना से बाहर जाने की इच्छा व्यक्त करता है। अन्ना ने उसे अस्वीकार कर दिया। राक्षस इतना क्रोधित हुआ कि उसने मेज पलट दी। इसके बाद वह रोशनदान से होते हुए घर की छत पर जा गिरा। दोनों व्यक्ति उस प्राणी को मनाने के लिए छत पर पहुंचे जो लगभग छत से गिर रहा था, लेकिन फिर इसने अपने पंख खोल दिए।
यह जोड़ी इस दृश्य को देखकर पूरी तरह से अवाक रह गई। इसे वापस लेने के बाद इना को पता चला कि इसमें माइक की कई तस्वीरें खींची गई थीं। छोटे प्राणी ने एक किशोर क्रश की शर्मीली अभिव्यक्ति दिखाई। इसने अचानक तस्वीरें छीन ली और वापस अपने कमरे में भाग गया। इना को अचानक एहसास हुआ कि छोटी राक्षसी स्पष्ट रूप से उसके पति से प्यार करती थी। इसे दंडित करने के लिए अन्ना रिश्तेदारों को यह सिखाने के लिए ले गई कि आप जो चाहते हैं वह नहीं मिलता है। एक आदमी एक राक्षस को नृत्य सिखाने के लिए ले जाता है। राक्षस में सीखने की बहुत क्षमता है और वह जल्द ही नृत्य सीख जाता है और खुशी से मुस्कुराता है। लेकिन जब माइक ने इसकी गर्दन देखी तो उन्हें इसकी गर्दन अपनी पत्नी से मिलती जुलती दिखी। माइक को तुरंत अपनी पत्नी मिल गई। इना जानती थी कि वह इसे अब और नहीं छिपा सकती और उसे इसे स्वीकार करना होगा। यह पता चला कि राक्षस को पालने के लिए जिन मानव जीनों का उपयोग किया गया था वे अन्ना के जीन थे। माइक गुस्से में था। शेष दिन में प्राणी अभी भी अन्ना से बात नहीं करेगा। एना को बिल्ली का बच्चा उसे वापस देना पड़ा। उसने सोचा कि प्राणी खुश होगा, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी। अन्ना ने गुस्से में तमाचा जड़ दिया, लेकिन अगले ही पल वह ठीक उसी पर झपटा, लेकिन उसे चोट पहुंचाने के बजाय छोटे राक्षस ने उसकी चाबियां ले ली। जैसे ही छोटा राक्षस कमरे से बाहर भागने वाला था, इना ने ठीक समय पर उसे पकड़ लिया और फिर फावड़े से उसे नीचे गिरा दिया। उसने प्राणी को बांध दिया और उसके कपड़े काट दिए। फिर उसने जीव को सुन कर दिया और उसकी पूंछ पर लगी कीलें काट दी। इना स्पाइक्स का अध्ययन करने के लिए उन्हें प्रयोगशाला में ले गई, जहां उन्हें पता चला कि वे अत्यधिक जहरीले थे। जब इना वापस लौटी तो उसने प्राणी को मृत पाया, इसलिए उन्होंने मौके का फायदा उठाकर इसे एक गड्ढे में दफना दिया। तभी उसके सहकर्मी अपने बॉस के साथ पहुंचे। वे शव को पोस्टमार्टम के लिए वापस ले जाना चाहते थे। इना ने कहा कि उसने इसे पहले ही दफना दिया था, लेकिन बॉस ने उस पर विश्वास नहीं किया। जब उसे उस पर विश्वास नहीं हुआ तो इना ने उस पर फावड़ा फेंका और खुदाई करने को कहा, लेकिन अचानक एक काली छाया चमक उठी। मालिक को मार दिया गया और एक पेड़ पर छोड़ दिया गया। तभी उन्हें एहसास हुआ कि छोटा राक्षस मरा नहीं था, बल्कि एक मजबूत नर बन गया था। इससे पहले कि सहकर्मी प्रतिक्रिया दे पाता, उसे पकड़ लिया गया और सीधे ले जाया गया। दोनों व्यक्तियों ने जंगल के अंदर तक उसका पीछा किया, लेकिन माइक गलती से पूल में खींच लिया गया। अन्ना भयभीत है और अपनी जान बचाने के लिए भागती है, लेकिन गलती से एक पेड़ से टकरा जाता है और जमीन पर गिर जाता है, जहां उसने अपनी आंखें खोली। छोटा राक्षस उस पर झपट पड़ा। इना को एहसास होता है कि जो कील उसने काटी थी वह बड़ी हो गई थी। तब राक्षस और इना ने कुछ वयस्क चीजें की थी। लगभग दस मिनट के बाद माइक पीछे से आया और उस प्राणी पर लकड़ी के डंडे से वार किया, लेकिन छोटे राक्षस के मरने से पहले उसने माइक को भी मार डाला। कुछ सप्ताह बाद अन्ना गर्भवती थी, लेकिन उसके पेट में बच्चा किसका है ये कोई नहीं जानता।